So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं REC लिमिटेड की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है। जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। REC लिमिटेड की अगर बात की जाए तो स्टॉक ने आज 279.10 रुपीज़ के लेवल पे क्लोजिंग दी। छः रुपये जीरो पाँच पैसे के अराउंड स्टॉक में हमें अच्छी बढ़त भी देखने को मिलती है। 2.22% के बेसिस पे यहाँ पर ये जो शेयर है काफ़ी अच्छे मोमेंटम्स बताता हुआ नज़र आया है और आगे भी हमें पूरी उम्मीद है कि स्टॉक अच्छे रिटर्न दे सकता है। स्टॉक की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर मॉर्निंग में स्टॉक काफ़ी हद तक गिर गया था। पाँच रुपये साठ पैसे के राउंड तक की काफ़ी बड़ी गिरावट भी नज़र आई थी। बट वही अगर बात कर ले दस बजे के बाद स्टॉक ने दस रुपये नब्बे पैसे के राउंड तक के रिटर्न दे दिए। कल यहाँ कल के वीडियो में हमने क्लियरली कहा था कि स्टॉक में हर शेयर पे आपको आठ रुपये से भी ज़्यादा का फ़ायदा होगा। एग्जैक्टली वो चीज़ हमें देखने को मिली भी। बट हम इतना पॉजिटिव क्यों थे, हमें इतना यहाँ पर अगर देखिए कॉन्फिडेंट हम क्यों थे कि स्टॉक में इतनी बढ़त रहेगी, क्योंकि इसके लेवल्स ही यहाँ पर तगड़े क्रिएट हो रहे थे। लेवल्स को देखकर ही यहाँ पर स्टॉक में हमने बताया था कि काफ़ी बड़े मोमेंटम शेयर में नज़र आने वाले हैं। एग्जैक्टली वो चीज़ हम यहाँ पर देखते हुए हमें नज़र आ रही है। वही अगर हम बात कर लें पिछले पाँच दिन में स्टॉक ने काफ़ी हद तक गिरावट भी बताई। पाँच दिन में स्टॉक में यहाँ पर दस रुपये की गिरावट नज़र आती है। बट तेईस अक्टूबर से अगर मैं बात कर लूँ छब्बीस अक्टूबर तक की उनतीस रुपये अस्सी पैसे ये शेयर बढ़ा गिरा है। वही अगर हम बात कर ले ये जो शेयर है छब्बीस अक्टूबर से तीस अक्टूबर तक उन्नीस रुपये पैंतीस पैसे के राउंड तक के रिटर्न भी देता हुआ नजर आया। वही बात की जाए एक महीने की तो स्टॉक में एक महीने में यहाँ पर गिरावट भी नज़र आती है। उन्नीस अक्टूबर से छब्बीस अक्टूबर तक काफ़ी हद तक गिरा था इस शेयर, बट उसके बाद थोड़ी बहुत गिरावट आई थी, खासकर सत्रह तारीख के बाद पूरे मार्केट में डाउन ट्रेंड यहाँ पर स्टार्ट हो गया था। वही अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर छः महीने में स्टॉक ने अच्छे रिटर्न दिए हैं एक साल में भी, और कल यानी परसों का दिन इसके लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है। परसों यहाँ पर एक नवंबर है, एक नवंबर 2023, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स इसके अनाउंस हो रहे हैं कंपनी की ओर से। साथ ही यहाँ पर इंटरिम dividend का भी अनाउंसमेंट हो रहा है। एक्सपेक्टेड था कि dividend यहाँ पर कंपनी की ओर से मिलेगा, क्योंकि हर साल यहाँ पर अगर देखें तो कंपनी तगड़े dividend देती है और इस साल भी यहाँ पर dividend का अनाउंसमेंट कंपनी की ओर से होता हुआ नजर आ रहा है।
ये अगर यहाँ पर अगर देखें इसकी एक्स dividend डेट अगर इसी साल होती है 2023 के नवंबर में ही या दिसंबर में, तो यहाँ पर इस साल का ये चौथा dividend हो जाएगा। कंपनी यहाँ पर नॉर्मली तीन से दो से तीन बार तो dividend देती है और अब बिल्कुल चार बार dividend कंपनी देने वाली है। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। और काफ़ी लोगों को यहाँ पर लग रहा है कि स्टॉक में अच्छे रिटर्न हमें मिलने वाले हैं, अच्छी बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर ये भी एक बड़ा रीज़न है कि स्टॉक यहाँ पर बढ़ रहा है, कंटिन्यूसली तगड़ी रिटर्न दे रहा है। वॉल्यूम भी अगर हम देखें 83 लाख के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू है, लास्ट ट्रेडिंग सीजन भी 83 लाख के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू था और 18 लाख के अराउंड तक का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये जो शेयर है अच्छे रिटर्न दे रहा है, अच्छी रैली यहाँ पर बता रहा है। इसके लेवल्स भी काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट है, तो लेवल्स को भी हम डिस्कस करेंगे। तो कल के दिन हमने काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस की थी शेयर में। लास्ट ट्रेडिंग सीजन पे अच्छे रिटर्न हमने देखे थे और यहाँ पर अगर आप देखोगे स्टॉक में एक clearly pole and flag type pattern के साथ साथ एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बन रहा था। और यहाँ पर आप देखोगे बिल्कुल एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा बिल्कुल। और यहाँ पर मैंने क्लियरली कहा था कि ऊपर से ऑलरेडी रिजेक्शंस है तो ब्रेकआउट मिलता है, स्टॉक में अच्छे रिटर्न मिलेंगे। बट मॉर्निंग में क्या हुआ, यहाँ पर ये स्टॉक में ब्रेकआउट तो हमें मिल चुका था, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर की ओर ना जाते हुए सीधा डाउन साइड की ओर आता था, ठीक है। बट डाउन साइड की ओर आते आते और डाउन साइड की ओर इसलिए आया क्योंकि मॉर्निंग में इंडियन मार्केट भी अगर देखें, निफ्टी बैंक निफ्टी की अगर मैं बात करूँ, मॉर्निंग में काफ़ी हद तक डाउन आए, फिर अपसाइड की ओर की एक बढ़त इन्होंने बताई। बट अगेन यहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि स्टॉक ने अगेन देख, देख सकते हो अगेन एक रिकवरी ली और बिल्कुल यहाँ से एक बड़े मोमेंटम लगाने इसने स्टार्ट किए, जो हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था कि एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न है, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने अच्छे रिटर्न यहाँ पर देना है, बिल्कुल इसने दी है। इस पॉइंट को आप नोट डाउन कर लो और काफ़ी अच्छी तरीके से स्टॉक में हमें ग्रोथ यहाँ पर नज़र आ रही है, इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है। और वही अगर हम बात कर लें तो स्टॉक में यहाँ पर फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर क्लियरली आप देख सकते हो स्टॉक जो है एक pure pole and flag type pattern बनाता हुआ यहाँ पर नज़र आ रहा है। एक पोल यहाँ पर बनाया था शेयर ने, तो मैंने बोला था कि यहाँ पर 260 से स्टॉक ने सीधा 270 दो सौ छिहत्तर के अराउंड तक के हाई लगाया था। बट हमने कल के दिन की यहाँ पर मैं प्रीवियस डे की भी रैली गिन रहा हूँ, बट हमने यहाँ से बताया था आपको कि दो सौ उनसठ, दो सौ अड़सठ से सीधा स्टॉक टू सेवेंटी सिक्स के अराउंड गया था। तो यही से मैंने अंदाज़ा लगाया था कि स्टॉक अगर देखें तो आठ रुपये के अराउंड या फिर दस रुपये के अराउंड रिटर्न देगा। एग्जैक्टली वही चीज़ देखने को मिली।
जो pole and flag type pattern में चीज़ें होती हैं वैसे ही उसके ब्रेकआउट के बाद होती है। एग्जैक्टली यहाँ पर pole and flag type pattern जो है एक बिल्कुल अच्छे तरीके से काम करता हुआ नजर आ रहा है। तो आपको चार्ट पैटर्न भी अगर आपको सीखना हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जो हमारे सेकंड चैनल की, सेकंड चैनल का नाम है चार्ट वाला। वहाँ पर हमने काफ़ी कुछ लर्निंग्स के, के रिलेटेड वीडियोस बनाई हैं, जाकर एक बार चेकआउट कर लो, काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को आपको मिलने वाली हैं। तो यहाँ पर इस पॉइंट को भी आपको नोट डाउन करना है। तो यहाँ पर स्टॉक ने तो अच्छे रिटर्न दिए हैं और कल के लिए भी आप पॉजिटिव रह सकते हो क्योंकि ऊपर के लेवल पे ये सस्टेन कर रहा है। वन आवर के टाइम फ्रेम पर पहले ही हम चीज़ें डिस्कस कर चुके थे कि ये स्टॉक ऊपर की ओर जाएगा। टू एटी के अराउंड तक के टारगेट्स थे हमारे, वो टारगेट भी इजी अचीव हो रहे हैं क्योंकि यहाँ पर अब देखो तो स्टॉक ने कई बार इन पर्टिकुलर रेंज पे सपोर्ट लिया है। इसीलिए यहाँ पर मैंने क्लियरली कहा था कि स्टॉक यहाँ से अगर ब्रेकआउट कल भी दे देता है तो स्टॉक में यहाँ से भी अच्छे रिटर्न देखने को मिलेंगे। स्टॉक अगर देखें 296 के अराउंड ईजी मोमेंटम बता देगा, यानी हर शेयर पे सोलह रुपये तक के भी फ़ायदा आपको हो सकता है। इस पॉइंट को भी नोट डाउन कर लो। और यहाँ से हो सकता है रिजेक्शन भी ले ले तो रिजेक्शन के बाद गिरावट भी आ सकती है, बट डाउन साइड की ओर 266 का लेवल है जहाँ पर ये पहले भी कंसोलिडेट कर चुका है। तो यहाँ पर ये ऊपर की ओर सस्टेन कर रहा है और ये जो रेंज थी ये भी हमारे लिए काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट थी क्योंकि इस रेंज पे अगर आप देखो तो ये शेयर इस रेंज से पहले गिर चुका है, ठीक है, पहले यहाँ से एक गिरावट इसमें आ चुकी है। तो रेंज हमारे लिए इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से एक बड़ा फॉल हमने ऑलरेडी देखा है, काफ़ी बड़ी गिरावट हमने ऑलरेडी यहाँ से देखी है। तो गिरावट आई, स्टॉक ने यहाँ पर भी कंसोलिडेशन किया, कंसोलिडेट किया, उसके बाद इस कंसोलिडेशन के बाद यहाँ पर स्टॉक ने ब्रेकआउट के बाद अच्छे रिटर्न दिया, again consolidation, again breakout, again consolidate किया, अगेन ब्रेकआउट, फिर यहाँ से स्टॉक में गिरा, गिरावट स्टार्ट हुई। तो ये जो पॉइंट्स थे हमारे लिए काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट हो गए थे और बिल्कुल हमने इन पॉइंट्स को ही फॉलो किया, इसलिए हमें ज़्यादा इसमें लॉस भी नहीं हुआ। जैसे ऊपर से रिजेक्शन, ये रिजेक्शन लेवल देख सकता हूँ, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से रिजेक्शन, फिर अगेन यहाँ से सपोर्ट लिए, यहाँ पर सपोर्ट लिए, ये लेवल यहाँ से बिल्कुल गिरावट आई। तो ये कुछ पॉइंट्स है इसमें जिनके ऊपर आपको फोकस करना था। एग्जैक्टली उन पॉइंट्स को हमने काफ़ी टाइम से यहाँ पर फॉलो भी किया। तो कल के लिए मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि इसके ऊपर अगर सस्टेन कर जाता है तो आने वाले टाइम में टू नाइन्टी सिक्स रुपीज़ के अराउंड भी जा, चल जा सकता है। और ईजी तरीके से अगर ये ऊपर की ओर जाता है तो हमें हर शेयर पे सोलह रुपये के अराउंड तक के प्रॉफिट भी होने वाले हैं। इस पॉइंट के ऊपर भी फोकस आपको यहाँ फोकस आपको करना है। तो बिल्कुल आर ई सी लिमिटेड में आप पॉजिटिव रहो, कल के लिए भी पॉजिटिव आप रह सकते हो, कल के लिए भी अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर भी अगर हम देखें तो बिल्कुल ये धीरे धीरे ऊपर की ओर जा रहा है और एग्जैक्टली जो ऊपर का लेवल था उस रेंज को भी ये ब्रेक कर रहा है, तो अच्छे रिटर्न यहाँ पर कल मिलना ही है, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना। सो आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस भी करना।